नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज राय। आज हम बात करेंगे vitamin B12 के रिच फूड कौन-कौन से हैं, यह vitamin B12 के लक्षण क्या हैं, ये हमें कौन-कौन सी चीज़ों से हमें प्राप्त हो सकता है, तो इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। मांस मछली नहीं, ये पांच चीज़ें खाएं, शरीर में भरेगा vitamin B12, थकान और कमजोरी इससे हो जाएगी दूर। Best vegetarian source of vitamin B twelve. अगर आप मांस मछली नहीं खाते तो आपको vitamin B12 की कमी पूरी करने के लिए वेजिटेरियन चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। क्या आपको हमेशा थकान या कमजोरी महसूस रहती है? आपको धुंधला दिखाई देने लगा है? हमेशा चिड़चिड़ापन या तनाव रहता है? क्या आपको कम भूख लगती है? क्या आप बार-बार बीमार पड़ते हैं? अगर इन सब सवालों का जवाब हाँ है तो समझ लीजिए कि आपके शरीर में vitamin B12 की कमी हो गई है। Vitamin ए, विटामिन बी या विटामिन सी की तरह vitamin B12 भी आपके बेहतर स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है। शरीर में इसकी कमी कई गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं को जन्म दे सकती है। इसकी कमी से आपको शरीर, शारीरिक और मानसिक विकारों का सामना करना पड़ सकता है। इससे आपको खून की कमी या anaemia, nerve damage, mental health से जुड़े विकारों का खतरा हो सकता है। Vitamin B12 की कमी कैसे पूरी करें? तो अक्सर ऐसा माना जाता है कि मांस मछली जैसे नॉन वेजिटेरियन चीज़ों में vitamin B12 भरपूर मात्रा में पाया जाता है। बेशक यह सच है, लेकिन बहुत सी वेजिटेरियन चीज़ों में भी इसकी अच्छी मात्रा होती है। अगर आप जानेंगे कि रोजाना कितने vitamin B12 की ज़रूरत होती है, इसकी कमी से शरीर में क्या-क्या लक्षण महसूस हो सकते हैं और किन वेजिटेरियन चीज़ों में यह पोषक भरपूर मात्रा में पाया जाता है। Vitamin B12 के फायदे: रेड ब्लड सेल्स बनाता है और उन्हें पूरे शरीर में पहुंचाता है। यह तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम को डैमेज होने से बचाता है। किसी व्यक्ति के एनडीए की रक्षा करता है। शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। खून की कमी या एनीमिया से बचाता है। हड्डियों को मजबूत बनाता है। दिल को स्वस्थ रखता है। आंखों से जुड़ी समस्याओं से बचाता है। रोजाना हमें कितने vitamin B12 की जरूरत होती है? जवान लड़के लड़कियों और महिला पुरुष को प्रतिदिन 2.4 माइक्रोग्राम, 9 से 13 साल के बच्चों को प्रतिदिन 1.8 mcg, 4 से 8 साल के बच्चों को प्रतिदिन 1.2 mcg, 1 से 3 साल के बच्चे को प्रतिदिन 0.9 mcg।
vitamin B twelve की कमी के लक्षण कौन कौन से हैं? कमजोरी और थकान रहती है, हाथ पैरों में झुनझुनी, धुंधली दृष्टि, बुखार, पसीना आना, चलने में कठिनाई, पाचन तंत्र की समस्या, गले में खराश या मुंह में छाले, सांस फूलना, बेहोशी या चक्कर आना, अवसाद, याददाश्त कमजोर होना, त्वचा का पीला होना, भूख में कमी, कानों में झनझनाहट होना, कानों का बजना। vitamin B12 से भरपूर खाद्य पदार्थ। Vitamin B twelve rich foods. ध्यान रहे कि शरीर vitamin B12 का निर्माण नहीं करता, इसे आपको खाद्य पदार्थों से लेना पड़ता है। शरीर के बेहतर स्वास्थ्य के लिए आपको vitamin B12 भरपूर मात्रा में सेवन करना चाहिए। जैसे दही, एक कप दही, सादा दही लगभग 28% vitamin B12 प्रदान कर सकता है। दूध, दूध में vitamin B12 के साथ साथ प्रोटीन, कैल्शियम और खनिज से भरा होता है। एक कप लो फैट दूध से आपको 1.2 mcg vitamin B12 मिलता है। फोर्टिफाइड सेरेल्स यानी ओट्स, दलिया और अन्य साबुत अनाजों में vitamin B12 के साथ साथ फोलेट, आयरन और vitamin ए की मात्रा अधिक होती है। फोर्टिफाइड नॉन डेयरी मिल्क, एक कप सोया दूध या बादाम के दूध में 2.1 mcg vitamin B12 होता है। अंडा vitamin B12 के साथ साथ प्रोटीन और कैल्शियम का भी जबरदस्त स्रोत है। एक अंडे से आपको 0.6 mcg vitamin B12 मिल सकता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।